हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप? आज हम साइंस का फिफ्थ चैप्टर जिसका नाम है एसिड्स BASES एंड सॉल्ट्स, इसके हम क्वेश्चंस करेंगे। लेकिन इससे पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे नए वीडियोस मिले। एंड इससे पहले मैंने बाकी चैप्टर्स दे दिए, अगर आप नहीं देखो देख लो। एंड इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक लिंक दिया, उस पर आप क्लिक करोगे तो आपको हमारे सारे वीडियोस मिल जाएंगे। ओके, तो चलो अभी स्टार्ट करते हैं। देखो यहाँ पे क्या दिया आपको पहला एक्सरसाइज में, identify the odd one out and justify. तो देखो इसमें आपको ए बी सी डी, ये ए बी सी डी के आंसर देखो मैंने एक साथ दे दिया स्क्रीन पे, ये आपको लिखना है, ठीक है। तो आगे देखते हैं आगे क्या है। देखो एंड जो आपको ई एफ जी एच है, ये चारों के भी आंसर देखो एक साथ मैंने स्क्रीन पे दे दिया है, ये है इसका आंसर, ठीक है। तो चलो अभी आगे देखते हैं आगे क्या है। आगे आपको दिया है write down the changes that will be seen in each instances and explain the reason behind it. तो इसका आंसर देखो, तो देखो इसमें जो आपको ए है, बी है एंड जो आपका सी है, देखो ये तीनों का आंसर मैंने स्क्रीन पर डाल दिया है, ठीक है। फिर देखो आपका डी है, जो ये डी एंड ई है, a litmus paper was dropped into 2 ml ये एंड मैग्नीशियम ऑक्साइड, इसका आंसर दोनों का देखो स्क्रीन पे है। एंड देन आपका एफ जो है, zinc oxide was added to dilute H C L and zinc oxide was added to dilute N O H, इसका आंसर देखो ये रहा स्क्रीन पे। फिर आपका जी में क्या, dilute H C L was added to limestone, तो देखो इसका ये आंसर है, ठीक है। तो देखो अभी एच एंड आई में क्या है आपका, pieces of blue, uh, vitriol were heated in a test tube on cooling water was, uh, added to it. And आपका आई में जो है dilute H two S O four was taken in an electrolytic cell and electric current was passed through it. देखो दोनों का आंसर ये स्क्रीन पे जो आपको दिख रहा है ये है, ठीक है। तो अभी देखते हैं आगे क्या है थर्ड में। थर्ड में आपको दिया हुआ है classify the following oxides into three types of name, uh, and name the types. तो देखो ये जितने भी है 1 2 3 4 5 6 7 8, तो देखो ये 8 जितने भी है इसका आंसर मैंने स्क्रीन पे डाल दिए है, ये इसका आंसर है, ठीक है। तो चलो अभी फोर्थ में देखते हैं क्या है, explain by drawing a figure of the electromagnet electronic configuration. पहला क्या है इसमें A, formation of sodium chloride from, from sodium and chlorine, तो देखो इसका ये आंसर रहेगा। बी क्या है आपका formation of magnesium chloride from magnesium and chlorine, तो देखो इसमें आपको ये लिखना है।
फिफ्थ क्या आपका देखो, show the dissociation of the following compounds on dissolving in water with the help of the chemical equation and write whether the propagation of the dissociation is small is small और लार्ज। तो देखो इसमें ये सबके आंसर्स मैंने दे दिए स्क्रीन पे, ये इसके आंसर्स है, ठीक है। आगे देखो क्या है, write down the concentrations of each of the following solutions in G L and mole per पर एल। तो इसमें देखो ए बी सी डी, तो इसका देखो ये आंसर जो आपको दिख रहा है। आगे देखते हैं सेवेंथ में क्या आपको दिया है। सेवेंथ में answer the following questions. ए क्या है, classify the acids according to their basicity and give one example of each type. तो देखो इसमें इसमें आपको ये लिखना है। देन बी क्या आपका, बी है what is meant by neutralization, give two examples from every day. तो इसमें देखो आपको ये लिखना है जो स्क्रीन पे आपको दिख रहा है, ये इसका आंसर है, ठीक है। अभी सी देखो आपको क्या है, explain what is meant by electrolysis of water, write the electrode reactions and explain them. तो इसमें देखो आपको ये लिखना है। ओके, अभी देखो आगे देखते हैं आगे क्या है। एट्थ क्या आपको, write the chemical equations for the following activities. इसमें क्या A N O H solutions was added to H C L solution. B क्या है, zinc dust was added to dilute H, sorry देखो आपको पहले का आंसर देखो ये आपका। देन आपका सेकंड बी क्या है, zinc dust was added to dilute H two S O four, इसमें आपको ये लिखना है। थर्ड क्या है आपका, dilute nitric acid was added to the calcium oxide, इसमें देखो ये आपको लिखना है। फिर आपका ई क्या है, carbon dioxide gas was pass through K O H solution, इसमें देखो आपको ये लिखना है। ई क्या है आपका, dilute H C L was poured on baking soda, तो इसमें देखो आपको ये लिखना है। आपका आगे देखो क्या है, explain sorry state the differences. इसमें पहला क्या है, ACID एंड बेस, तो देखो इसमें आपको ये पॉइंट्स लिखने हैं। ओके, बी देखो क्या है आपका, कैटायन एंड एनायन, एनायन, इसमें देखो आपको ये लिखना है। देन आपका सी क्या है, negative electrode and positive electrode, इसमें देखो आपको ये जो स्क्रीन पे दिख रहा है ये आपको लिखना है। टेन क्या आपका, classify aqueous solutions of the following substances according to their pH into three groups, seven more than seven less than seven. तो देखो इसमें आपको इसे ग्रुप बनाना है, पीएच जो उनका है सेवन है या more than seven less than seven. तो देखो इसमें आपको इस तरीके से ये ग्रुप बनाना है, ठीक है। तो हमारे यहाँ पे चैप्टर कंप्लीट हो गया है। एंड uh, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को आप लाइक करो, शेयर करो एंड चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.